बेटा मेरा थर्ड ईयर में है, आईटी का वो है सेमेस्टर में है और बेटी मेरी वो भी थर्ड ईयर में है, वो फूड एंड न्यूट्रिशन कर रही है और छोटी बेटी अभी मेरी एट क्लास।
गलती करते हैं कभी बनाने में तो डांट पड़ती है भाभी?
हम्म, असल बात बताऊँ, नहीं मैंने ये कहा कि मैं असल बात बताऊँ।
ये ये अली भाई कंफ्यूज हो गए, इसका मतलब है डांट पड़ती है। Salam pakistan के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं इकबाल टाउन में। इकबाल टाउन में पहुंचे तो यहां पर हमने देखा कि एक प्यारा सा कपल अपने यहाँ पे इकबाल टाउन में एक गोलगप्पों की रेड़ी नहीं गाड़ी लगाकर खड़े हैं। इनसे पूछते हैं इनकी स्टोरी क्या है, किस तरह ख्याल आया कि हम यहाँ पर रहें और यहाँ पर रहकर हम यहाँ पर अपने गोलगप्पों का वो बनाया, और क्या माली हालात ऐसे थे जिनकी वजह से इनको ये मजबूरी हुई कि यहाँ पर इन्होंने गोलगप्पों की रेड़ी लगाई। अली साहब और मिस्टर मिस्टर एंड मिसेस अली हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि कैसे क्या हालात थे, किन वजह से, किस वजह से इनको ये ख्याल आया कि हमें ये काम करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम अली साहब।
जी वालेकुम सलाम।
अली साहब, क्या मजबूरी थी जिसकी वजह से ये आपने अपनी गाड़ी में ही आपने ये गोलगप्पों की गाड़ी लगा ली, रेड़ी नहीं गाड़ी लगा ली?
बेसिकली सर मैं जॉब करता हूँ, तो जॉब मेरी एट आज सुबह आठ बजे से लेके शाम छः बजे तक थी। तो उसके बाद मैं उबर करीम करता था क्योंकि मेरा घर रेंट का था, तो एक वो सबसे मेन काम था। उसके बाद दूसरा बच्चों की स्टडी और तीसरा किचन। तो इन तीनों चीज़ों को मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था मैनेज करना।
महंगाई के इस दौर में वाकई इंसान के लिए मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि बच्चे कितने हैं?
मेरे तीन बच्चे हैं जी।
अच्छा, कौन सी कौन सी क्लास में?
आ, बेटा मेरा थर्ड ईयर में है, आईटी का वो है सेमेस्टर में है और बेटी मेरी वो भी थर्ड ईयर में है, वो फूड एंड न्यूट्रिशन कर रही है और छोटी बेटी अभी मेरी एट क्लास में है।
बच्चों की मजबूरी, बच्चों की पढ़ाई, बच्चों की परवरिश के लिए आज ये घर से बाहर निकले हैं। बहुत अच्छा इकदाम है। क्या कर सकते हैं, मांगने से, किसी के आगे हाथ फैलाने से बेहतर है कि वो अपना काम कर लें। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
जी वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र है।
ये सारा कुछ आप खुद बनाती हैं?
जी खुद ही बनाते हैं।
अच्छा, कैसे ये रेसिपी वगैरह सारा कुछ कहाँ से आया?
रेसिपी बेसिकली इनके भाई कसूर में लगाते थे पहले, बहुत अर्सा पहले, मतलब उन्होंने चालीस साल काम किया इसका, अब छोड़ दिया हुआ है, अब नहीं वो करते। तो उनसे मतलब हम लोग कोई काम करना चाह रहे थे क्योंकि राइड की इनका एक्सीडेंट भी हुआ पाँच छः साल पहले, तो इनका रॉड डली हुई है टांग में और नी भी डैमेज है इनकी, तो वो गाड़ी चलाना अब ना आहिस्ता आहिस्ता मुश्किल होता जा रहा था इनके लिए, बहुत प्रॉब्लम्स आ रही थी। वो उसकी वजह से कभी मतलब उसी तकलीफ़ की वजह से बाज़ टाइम ये राइड कर ही नहीं पाते थे, तो मतलब किचन स्टॉप हो जाता था। <coughs> तो फिर हमने ये सोचा कि कोई बिज़नेस स्टार्ट करें।
नहीं, घर के क्या ऐसे हालात हो गए थे कि आप दोनों को ही बाहर आना पड़ा?
रेंट रेंट कोरोना के बाद सैलरी में रेंट मैनेज करें, किचन मैनेज करें या बच्चों की फ़ीसें।
अच्छा, मैं आपको ये बता दूं, ये सिर्फ ये काम नहीं करते, ये दोनों मियाँ बीवी डबल जॉब करते हैं। ये पार्ट फर्स्ट टाइम जो सा है कहीं पे जॉब करते हैं प्रॉपर्टी के ऑफिस में, और ये जो इनकी मिसेज़ हैं ये हॉस्टल्स में खाना पहुंचाती हैं, खाना बनाकर। अब वो इनसे पूछते हैं कि जी हॉस्टल्स का कैसा रिस्पॉन्स है, क्या है, हॉस्टल का खाना पहुंचाने का कैसे ख्याल आया, किस तरह वो सारा?
नहीं, वो लड़के यहीं पे आए थे, golgappe का स्टॉल देख के, होम कैंटीन का, वो यहाँ पे ही आए थे हमारे पास। गुजरते गुजरते उन्होंने हमसे डिस्कस किया कि हमें खाना चाहिए, तो उनके साथ पहले तो हो गई डील, लेकिन फिर जब काम का बर्डन ज़्यादा था तो वो मैंने उनको मना भी कर दिया, लेकिन कि मैं नहीं कर सकती या नहीं कर नहीं कर पा रही, तो बस, लेकिन वो पीछे पड़े रहे कि नहीं आंटी प्लीज़ आप हमें कर दें, आप छोड़े नहीं हमें, हमें खाना नहीं मिलता घर का, बाहर से बाज़ार से खा के। फिर फिर उनके साथ कंटिन्यू किया। अब ये ऐसा है कि दिन में साथ साथ इसका तैयार करती हूँ, फिर उनका खाना भी बनाती हूँ, फिर अभी मैं घर जाके इस टाइम पे उनकी रोटियाँ बनाती हूँ और वो फिर वो पिक कर लेते
अच्छा, रोटियां भी आप खुद बना के देती हैं?
जी जी जी।
अच्छा, तो मेन्यू क्या होता है हॉस्टल का ज़्यादातर? उनकी फरमाइश का होता है या आपकी मर्ज़ी का होता है?
वो वीकली मतलब एक दिन दाल, एक दिन सब्ज़ी, एक दिन चिकन, एक दिन बीफ वगैरह। मटन तो ज़ाहिर बात है रेट देखें, मैंने उनसे पहले ही डिस्कस किया था कि मटन तो बहुत रेंज से बाहर है, बड़ा मुश्किल है। अगर आपने खाना है तो आपको फिर स्पेशल ऑर्डर करना पड़ेगा।
गुड है, बहुत अच्छा है जी। मैं आपको ये बताता चलूँ कि बहुत सारी फैमिलीज़ कोरोना की वजह से अफेक्टेड हुई हैं, उनमें से ये एक फैमिली भी है। इन्होंने कोरोना के दिनों में अपना ये स्टॉल लगाया। वो हालात थे कि बता नहीं सकते कि क्या हालात थे कि भाई अब जो आम तौर पे इंसान के घर में फाके पड़ जाते हैं, इन्होंने मांगने से बेहतर है कि अपना ये करना चाहिए। अच्छा अली साहब, शुरू की ये जो इन्वेस्टमेंट थी, ये कितनी इन्वेस्टमेंट?
हाँ, बेसिकली इन्वेस्टमेंट तो काफ़ी ज़्यादा थी, क्योंकि हमें इन चीज़ों के साथ, गोलगप्पों के साथ साथ हमें और भी चीज़ें साथ ऐड करनी थी। हमारे पास सैंडविचेज़ हैं, हमारा शेक्स हैं, पम्फलेट ना, हमारा शेक्स हैं, और भी जो है हम ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं। हमारा होम कैंटीन के 78 के नाम से पेज है, उसको आप फॉलो करें तो उसमें आपको नज़र आएगा कि हम क्या क्या चीज़ जो है ना देते हैं। तो हम जो चीज़ भी बनाते हैं हम उसके ऊपर डाल देते हैं, तो वहीं से फिर लोग हमें ऑर्डर करते हैं और ऑर्डर करते हैं, हमसे टाइम लेते हैं और उसके बाद फिर हम जो है ना यहाँ पे आते हैं और यहाँ से वो डिलीवर ले डिलीवरी ले लेते हैं।
किसका ख्याल था ये काम करने का?
बेसिकली इसका था, इसका एम था रेस्टोरेंट बनाने का, मैं तो सिर्फ साथ खड़ा हुआ हूँ।
अच्छा, वो मेरी बात हो रही थी अली भाई से पहले कि यार मिसिस का बड़ा शौक़ है कि रेस्टोरेंट बनाना है, तो क्या प्लान है नेक्स्ट रेस्टोरेंट का?
आ, मैंने जब बिज़नेस का सोचा कि मैं इनका ये काम राइड का छुड़वाऊंगी तो सबसे बेस्ट आइडिया जो है ना रेस्टोरेंट का ही है, क्योंकि लाहौर में रेस्टोरेंट खाने पीने का अगर आपका टेस्ट है तो वो जल्द देर या वो चल ही जाता है, अगर आपके पास टेस्ट है। अगर टेस्ट नहीं है तो आप जितना मर्ज़ी अच्छा रेस्टोरेंट बना लें आप नहीं चला सकते। तो वो फिर मैंने अभी आगे ये यहाँ तक पहुँचे हैं, आगे इंशाल्लाह हम और भी चीज़ें इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, लोगों को ऑनलाइन ऑर्डर पे दे रहे हैं। तो जैसे जैसे टेस्ट डेवलप होगा हम इसको इंशाल्लाह करेंगे। अभी जितनी इन्वेस्टमेंट थी उस हिसाब से हमने ये शुरू कर लिया।
अच्छा अली भाई, मुझे एक बात बताएं, वैसे आपस की बात पूछ रहा हूँ, उनको नहीं बताऊंगा मैं, गलती करते हैं कभी बनाने में तो डांट पड़ती है भाभी से?
हम्म, असल बात बताऊँ, नहीं मैंने ये कहा कि मैं असल बात बताऊँ, असल बात बताने लगा हूँ ना।
ये ये अली भाई कंफ्यूज हो गए, इसका मतलब है डांट पड़ती है।
इस बिज़नेस को चलाने के लिए मोटिवेट मुझे मेरे बच्चों ने किया, इसको ऑनलाइन कर रही है मेरी बेटी, ऑर्गेनाइज़र वो है, सीईओ ये है, और यहाँ पे मैं एज ए मैं लेबर हूँ।
लेबर में हूँ, लेबर
आपने मुझे देखा सब, मैं इनको किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाने देता, सारा काम मैंने करना है, कैश तक को मैं हाथ नहीं लगाता, वो इन्होंने पिक करना है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर अपने बिज़नेस में
यानी कि आपने लड़ाई का कोई मौका छोड़ा नहीं है कि कहीं से लड़ाई हो।
अच्छे शौहर का यही काम होता है। <laughs>
देखिए जितना हम लोग बस अल्लाह ये
वो कह रही है अच्छे शौहर का यही काम होता है, यानी कि इसका मतलब है कि आप बहुत अच्छे शौहर हैं।
बस ये इसके अल्फाज हैं, इंसान तो गलतियों का पुतला है, कहीं ना कहीं गलती तो करता है।
अल्लाह मियाँ आपको बहुत कामयाब करे। माशाल्लाह आपका बहुत अच्छा स्टॉल है, लोगों से मैंने रिस्पांस भी देखा है, लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया अली भाई, बहुत शुक्रिया।
आप सर आपका शुक्रिया, आप लोगों की वजह से हम यहाँ खड़े हैं।
मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अली भाई के स्टॉल पे ज़रूर विज़िट करें, आके टेस्ट ज़रूर करें और फिर इनको बताएं भी सही कि कैसा टेस्ट है। एंड पे कुछ कहना चाहेंगी?
बस मैं यही कहना चाहूँगी, जो लोग काम करना चाहते हैं उसको डरे नहीं। हम भी पहले डरते थे, लेकिन देखें स्टार्ट किया, थोड़े से स्टार्ट किया, कोई इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, थोड़े से भी लोग स्टार्ट कर सकते हैं अपना बिज़नेस, क्योंकि आजकल का जो दौर है सैलरी है उसमें नहीं गुजारा होता। आप कोई भी काम करते हैं तो छोटा काम करें लेकिन करें ज़रूर।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अली भाई, बहुत शुक्रिया।
आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया जी।
ऐसे पाकिस्तानी को हम वाकई सलाम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया, Salam pakistan.